Study with me, a learning experience. इसमें हमें एक given triangle होगा जिसके अंदर हमने सर्कल को Escribe करना है। अब Escribe का कॉन्सेप्ट समझते हैं कि ये क्या है। इसके लिए ज़रूरी है हम पहले सर्कमस्क्राइब और इंस्क्राइब देख लें। सर्कमस्क्राइब में जब ट्रायंगल गिवन होती है तो सर्कल उसके बाहर से वर्टिसेस को छूता हुआ जाता है। इंस्क्राइब में सर्कल अंदर की साइड्स को छूता हुआ जाता है। जब Escribe करना है तो उसमें दो साइड्स ऑफ ट्रायंगल को हम एक्सटेंड कर लेंगे और जब Escribe करेंगे तो सर्कल इस तरह दो एक्सटेंडेड साइड्स और एक साइड ऑफ द ट्रायंगल को टच करेगा। तो आए शुरू करते हैं। ये है हमारे पास given triangle ABC। हम क्या करते हैं कि दोनों साइड्स को प्रोड्यूस कर देते हैं, side AB और side AC को। अब इस पॉइंट बी पे हम लोग जो है कंपास रख के एक आर्क ड्रॉ करते हैं जो कि एंगल है। अब इस एंगल को बाइसेक्ट करना है। इस तरह से एक आर्क लगाई हमने और दूसरे पॉइंट से कंपास रख के एक और आर्क लगाई और पॉइंट बी से इसको ज्वाइन कर दिया, तो ये हमारा एंगल बाइसेक्ट हो गया। इसी तरह हम लोग सी पॉइंट के ऊपर भी एंगल को बाइसेक्ट करेंगे जो कि एक्सटीरियर एंगल है। ये दोनों रेज जाके मिल रही हैं पॉइंट I one पे और यही इंशाल्लाह हमारे सर्कल का पॉइंट, सेंटर पॉइंट होगा। अब यहाँ से हम लोगों ने एक perpendicular bisector draw करना है BC के ऊपर, तो यहाँ से हम लोग कंपास रख के एक आर्क ड्रॉ करते हैं, फिर उस आर्क की दोनों साइड से ऊपर से एक एक मजीद आर्क ड्रॉ कर लेते हैं और यूं ये एक perpendicular bisector बन गया है जो कि पॉइंट डी के ऊपर BC को बाइसेक्ट कर रहा है। अब I1 से लेकर D तक हमारा कंपास हम ओपन करेंगे और ये हमारा radius of the circle होगा। और ये सर्कल हमने ड्रॉ किया और जो कि बाकी दो एक्सटेंडेड साइड्स को F और E point के ऊपर जाके टच करता है। That's it.